जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका Shiksha Vani रूरल एजुकेशन पे। आज हम बात कर रहे हैं nasa के dart mission के बारे में। पूरी उम्मीद है अभी तक आपने विभिन्न न्यूज़ चैनलों के माध्यम से इसके बारे में जरूर सुना होगा। देखिए, ये पूरा मिशन हमारे ग्रह को बचाने के लिए या यूं कहें कि पृथ्वी पर मानवता को बचाने के लिए टेस्ट किया गया है। देखिए, कल को कोई asteroid आकर हमारी पृथ्वी से न टकरा जाए, इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि हमारे पास ऐसी तकनीक हो कि हम अपने ग्रह को डिफेंस कर पाएं। आपने सुना होगा कि कई करोड़ साल पहले जब इस पृथ्वी पर मानव प्रजाति का विकास नहीं हुआ था और केवल इस ग्रह पर विशालकाय जीव और डायनासोर पाए जाते थे, उस समय एक बहुत बड़ा asteroid पृथ्वी से टकराया था और इस ग्रह से लगभग सारे जीवों का अंत हो गया था। तो भविष्य में ऐसी किसी भी प्रकार की आपात स्थिति से पृथ्वी को बचाया जा सके, इसके लिए nasa ने dart mission को सक्सेसफुली टेस्ट किया है। इसके लिए एक सैटेलाइट को asteroid से जानबूझकर टक्कर मारकर देखा गया है और फिलहाल वैज्ञानिकों का दावा है कि इस टक्कर से क्षुद्र ग्रह की कक्षा को अनुमानतः एक प्रतिशत या लगभग दस मिनट तक छोटा कर दिया गया है और फिलहाल इससे हमारी पृथ्वी को कोई खतरा नहीं है। तो ये dart mission क्या है, इसे कैसे प्रोग्राम किया गया था, इसके ऑब्जेक्टिव क्या हैं, साथ ही भविष्य में इससे क्या फायदा होने वाले हैं, तमाम बातों पर चर्चा करेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कीजिए, क्योंकि इस चैनल को आपके सपोर्ट की ज़रूरत है। आइए इस पूरे मिशन को एकदम आसान भाषा में समझते हैं। साथ ही nasa ने इसके लिए एक वीडियो भी जारी किया है। वीडियो देखकर भी हम इस पूरे मिशन को समझने की कोशिश करेंगे। तो आप बस धैर्यपूर्वक पूरे लेक्चर को देखिए। हमारी पूरी कोशिश रहेगी कि आपको आसान भाषा में पूरे मिशन को बता पाऊं। सबसे पहले asteroid क्या है? देखिए, asteroid या क्षुद्र ग्रह पत्थर या धातु के टुकड़े होते हैं जिनका आकार एक छोटे से पत्थर से लेकर एक मील तक के एक बड़े चट्टान तक का भी हो सकता है। हालांकि इन पर अभी रिसर्च चल रहा है। कुछ वैज्ञानिकों का यहाँ तक दावा है कि स्पेस में कुछ asteroid हिमालय पहाड़ के बराबर भी हो सकते हैं। खैर, बताया जाता है कि केवल हमारे सोलर सिस्टम में ऐसे छोटे बड़े लाखों करोड़ों की संख्या में asteroid हैं जो अंततः सूर्य की परिक्रमा कर रहे हैं। वैसे आपको पता होगा कि हमारे सोलर सिस्टम में एक asteroid बेल्ट भी है जहां केवल और केवल asteroid लगातार परिक्रमा कर रहे हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि इन asteroid का कोई निश्चित ऑर्बिट नहीं होता है। हो सकता है ये आज मंगल ग्रह की ग्रेविटेशन के कारण इनके पास हैं और हो सकता है कल को ये दूसरे प्लेनेट के ग्रेविटेशन के प्रभाव में आकर जिस पाथ पर या जिस ऑर्बिट पर चक्कर लगा रहे हैं वहां से निकलकर ये हमारे पृथ्वी के ऑर्बिट में आ जाएं। और अगर ऐसा होता है तो आप समझ सकते हैं कि इसका कितना भयावह परिणाम हो सकता है। देखिए, ऐसा नहीं है कि ये बस एक कल्पना है। अतीत में कई बार ऐसा हो चुका है। बहुत बार तो asteroid की घटना के कारण पृथ्वी से जीवन ही समाप्त हो गया है।
आपने पढ़ा होगा कि कई करोड़ साल पहले पृथ्वी पर मैमथ होते थे, डायनासोर की कई प्रजातियां होती थी और भी कई विशालकाय जीव हुआ करते थे, और ऐसी ही asteroid की घटना ने पृथ्वी से जीवन ही समाप्त कर दिया। वैसे अगर मेरी ये सब बात आपको कहानी लग रही होगी तो आप अभी भी गूगल कीजिए, छोटे-छोटे asteroid ने कई बार पृथ्वी को हिट किया है। बहुतों के तो रियल फुटेज अभी भी आपको यूट्यूब पे मिल जाएंगे। एक बात ध्यान रखिएगा, विज्ञान हमेशा तथ्यों और सबूतों पर बात करता है। खैर, भविष्य में इस प्रकार की कोई घटना न हो या ऐसी घटना से बचने के लिए अपने आप को कैसे तैयार रखा जाए, इसके लिए nasa ने dart mission को टेस्ट किया है। देखिए, nasa ने अपने ऑफिशियली ट्विटर हैंडल से ट्वीट किया है कि यह मिशन सक्सेसफुल रहा है। इस मिशन में वेंडिंग मशीन के आकार का एक छोटा सा सैटेलाइट किस तरह से जाकर फुटबॉल स्टेडियम जितने बड़े asteroid को हिट किया है, आप इसे ड्रैको कैमरा से रिकॉर्ड किए गए फुटेज को देख सकते हैं। तो इस मिशन को समझने के बाद हम इस वीडियो को भी देखेंगे। और विशेष बात है कि nasa ने बताया है कि इस मिशन से पृथ्वी को कोई भी खतरा नहीं है। देखिए, इसके लिए nasa ने dart mission को लगभग 10 महीने पहले ही स्पेस में लॉन्च किया था और जब इस सैटेलाइट को मनूवर करके इसे asteroid के ऑर्बिट तक पहुंचा दिया गया, तब जाकर इस सैटेलाइट को asteroid के ऊपर 15,000 माइल्स पर आवर की स्पीड से टकराया गया है। इसका टक्कर इतना ज़्यादा खतरनाक था कि एक asteroid के ऊपर क्रेटर का निर्माण हो गया। मैंने भी पढ़ते हुए इसे महसूस किया। मजाक कर रहा हूँ। दरअसल nasa ने इस मिशन के सक्सेस होने पर गूगल पर कुछ इफेक्ट डाले थे। आइए मैं आपको दिखा देता हूँ। तो जैसे ही आप लैपटॉप या पीसी में गूगल ओपन करते हैं और सर्च बार में टाइप करते हैं nasa dart mission, तो वैसे ही एक सैटेलाइट आकर आपके स्क्रीन को हिट करता है और आपके स्क्रीन के एक्सिस को थोड़ा टेढ़ा कर देता है। तो मेरा महसूस करने वाला मतलब यही था। खैर, अपने विषय वस्तु पर आते हैं। तो देखिए, सैटेलाइट के इस डायरेक्ट हिट ने asteroid के ऑर्बिट को थोड़ा चेंज कर दिया है। वैज्ञानिकों का दावा है कि यह asteroid के ऑर्बिट को अनुमानतः एक प्रतिशत या लगभग 10 मिनट तक छोटा कर देगा। हालांकि यह अभी एग्जैक्ट कितना हुआ है, इसके लिए nasa निरीक्षण करके फिर से आंकड़ा जारी करेगा। बहरहाल, यह पूरा परीक्षण पृथ्वी पर मानवता को बचाने के लिए एक बड़ा कदम है और इसके लिए nasa की जितनी भी प्रशंसा की जाए कम है। nasa के एडमिनिस्ट्रेटर बिल नेल्सन ने खुद कहा है कि यह ग्रहों की रक्षा के लिए वैश्विक स्तर पर एकजुट करने वाला प्रयास है, जो पृथ्वी पर रहने वाले सभी लोगों को प्रभावित करता है। आगे आने वाली इस प्रकार की सभी चुनौतियों के लिए हमें किस प्रकार से तैयार रहना चाहिए, इन सब बातों के लिए भी यह मिशन एक शोध का विषय हो सकता है। तो आइए अब बेसिक से समझते हैं कि dart mission क्या है।
dart mission यानी कि डबल asteroid रीडायरेक्शन टेस्ट। देखिए, यह ग्रहों की रक्षा के लिए पहला काइनेटिक इम्पैक्टर मेथड है, जिसमें सैटेलाइट को क्षुद्र ग्रह Dimorphos से टकराया जाएगा। आइए इसे समझने का प्रयास करते हैं। देखिए, ये जो सैटेलाइट है dart, इसे spacex के फाल्कन 9 रॉकेट से अंतरिक्ष में लगभग नवंबर 2021 में ही लॉन्च किया गया था। दरअसल यह एक अपेक्षाकृत कम लागत वाला अंतरिक्ष यान है। अब कम लागत का मतलब ऐसा नहीं है कि ये पाँच रुपए का सैटेलाइट है। इस मिशन का कॉस्ट लगभग 330 मिलियन यूएस डॉलर है। तो मतलब आप इसे इतने हल्के में मत लीजिएगा। इस सैटेलाइट में ऊर्जा के लिए दो सोलर एरेज लगाए गए हैं और इसका इंजन हाइड्रोजन प्रोपेलेंट यूज करता है। साथ ही जब यह सैटेलाइट asteroid से टकराएगा तो इसकी गतिविधि को रिकॉर्ड करने के लिए एक अलग से छोटा उपग्रह LICIA CubeSat यानी कि light Italian CubeSat for imaging of asteroid को भी प्रक्षेपित किया गया है। क्योंकि आप समझ पा रहे होंगे कि जब dart asteroid से टकराएगा तो इसका कुछ भी हिस्सा नहीं बचेगा, इसलिए इसके पीछे LICIA CubeSat को भी प्रक्षेपित किया गया है। स्पेस शटल में एक हाई रिजोल्यूशन इमेजर या कैमरा भी लगा हुआ है जिसका नाम ड्रैको है। ड्रैको यानी कि Didymos reconnaissance and asteroid camera for optical navigation. इसलिए आपने nasa के ट्वीट में भी देखा कि उन्होंने ड्रैको के फुटेज का भी जिक्र किया है। आप इस इमेज को देखिए। देखिए यहाँ पे दो asteroid हैं, Didymos और Dimorphos. अब आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि आखिर इन्हीं के ऊपर टेस्ट क्यों किया जा रहा है। तो देखिए, ये दोनों asteroid हमारी पृथ्वी के बहुत नज़दीक हैं और साथ ही इस टेस्ट को परफॉर्म करने के लिए ये एकदम सटीक स्थान पर थे। देखिए, ये जो Didymos है ना, ये बहुत ही बड़ा asteroid है और जो Dimorphos है वो इससे छोटा है और ये इसकी परिक्रमा करता है। तो आप ध्यान रखिएगा, परीक्षण के लिए Dimorphos को चुना गया है। आप याद रखिएगा क्योंकि हो सकता है आपसे परीक्षा में इसका नाम पूछ लिया जाए। अब ये जो Dimorphos है इसका आकार एक फुटबॉल स्टेडियम के बराबर है। अब यहाँ ध्यान से देखिए, Dimorphos के दो ऑर्बिट दिखाए गए हैं। इसमें व्हाइट कलर वाला इसका ओरिजिनल ऑर्बिट है जहां यह फिलहाल रोटेशन कर रहा था, लेकिन अब dart ने इसे लगभग 15,000 माइल्स पर आवर की स्पीड से हिट किया है। तो अब इस टक्कर के बाद यह अपने जगह से विस्थापित होकर एक नया और छोटा ऑर्बिट बना लेगा जो ऑरेंज कलर में दिखाया गया है। तो जैसे ही dart ने इसे हिट किया है, इसके पीछे LICA CubeSat ने इसे रिकॉर्ड किया है। बताया जा रहा है कि इतने छोटे से सैटेलाइट ने इतना बड़ा इम्पैक्ट किया है कि इस asteroid पर क्रेटर बन गए हैं। बाकी ड्रैको इसका हाई रिजोल्यूशन इमेज और वीडियो जारी किया है, आगे हम उसे भी देखेंगे। अब आइए समझते हैं कि इस मिशन के ऑब्जेक्टिव क्या हैं। तो सबसे पहला है कि अभी जिस तरह से हमने इसे परफॉर्म किया, अब इस बात की उम्मीद तो जरूर निकल कर आई है कि ऐसी तकनीक एक asteroid को पृथ्वी से टकराने से रोक सकती है। इसके बाद है, इसका उद्देश्य एक ऐसी नई तकनीक का परीक्षण करना है कि अगर भविष्य में पृथ्वी की ओर कोई भी ऐसी asteroid आने की सूचना मिलती है तो इसके लिए अपने आप को प्रिपेयर कैसे रखा जा सकेगा। आगे है, जैसा कि हम जानते हैं कि यह एक सुसाइड मिशन है क्योंकि इसमें स्पेसक्राफ्ट कंप्लीटली डिस्ट्रॉय हो जाएगा। ऐसा करके हम कम से कम उस asteroid की दिशा को तो जरूर बदल सकते हैं, साथ ही आगामी भविष्य में इस पूरे टेस्ट को और कैसे बेहतर बनाया जा सकेगा, इसे और किफ़ायती कैसे किया जा सकेगा, क्योंकि ये टोटली सुसाइड मिशन है। इन सारे विषयों पर एक नया रास्ता खुलेगा। आइए nasa ने इसके लिए जो वीडियो जारी किया है उसे आपको जरूर देखना चाहिए।
Starting to see those individual boulders there. You can see shadows of the various rocks on the surface.
All right. Almost 30 seconds till impact. It's amazing, guys. Oh my goodness. Look at that.
Moment of truth.
Unbelievable.
Yeah. Looks to me like we're headed straight in. Oh my gosh.
Whew.
Oh, wow.
Yeah. Oh my goodness. Eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Yeah. Oh, wow. Oh my gosh. Oh, wow.
Awaiting visual confirmation.
All right. Let's see. We got it?
Waiting.
Waiting. Come on. Oh, and we've got it.
And we have impact.
<laughs>
A giant leap for humanity in the name of planetary defense.
Woo. Fantastic. Oh, fantastic.
वाकई ये मानवता को बचाने का सराहनीय कदम है। आप इसके बारे में क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए।
What a moment. Very few words can really capture this moment. This is beautiful to watch.
जानकारी अच्छी लगी हो तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।